हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों RPSC1st ग्रेड में फर्स्ट पेपर के लिए इतिहास का Crash कोर्स स्टार्ट किया गया था, जिसमें दोस्तों अपनी 32 क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें 33 नंबर की क्लास है। अपना टॉपिक चल रहा था राजस्थान में किसान आंदोलन, और दोस्तों 32 नंबर की क्लास में अपन ने पढ़ लिया था बिजोलिया और बेंगू किसान आंदोलन। ठीक है, आज 33 नंबर की क्लास है। आज अपन इसमें 4-5 किसान आंदोलन है वो सलटा देंगे। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपने पिछली अगर 32 क्लास नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा फर्स्ट ग्रेड इतिहास Crash कोर्स के नाम से, तो आप वहां जाके सारी की सारी क्लासें वो देख सकते हैं। और दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तीसरा नंबर का अपना इसमें किसान आंदोलन आता है, जिसका नाम है दोस्तों नीमूचना हत्याकांड। ठीक है दोस्तों, नीमूचना हत्याकांड है ये कब हुआ था? सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो नीमूचना हत्याकांड कब हुआ था, तो ये दोस्तों 1924-25 में हुआ था ये नीमूचना हत्याकांड। कौन सी रियासत में है? तो दोस्तों नीमूचना हत्याकांड है ये अलवर रियासत में हुआ था। ठीक है, उस समय वहां का महाराजा कौन था? तो महाराजा था दोस्तों जयसिंह। कौन था? जयसिंह। ठीक है, आपको याद रखना है। देखो नीमूचना हत्याकांड का जो नेतृत्व है, नेतृत्वकर्ता कौन था इसमें? देखो यह राजस्थान का एकमात्र किसान आंदोलन था जिसका कोई नेतृत्वकर्ता नहीं था। इसमें किसानों के द्वारा ही आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। समझ में आ गया? नीमूचना हत्याकांड अलवर रियासत में उस समय हत्याकांड हुआ था। उस समय महाराजा कौन था? तो जयसिंह था। नेतृत्वकर्ता कौन था? तो दोस्तों कोई भी नहीं था नेतृत्वकर्ता इसका। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और कारण क्या है? तो कारण है दोस्तों इसमें देखो रोधों की समस्या। ठीक है, रोधों की समस्या। अब देखो रोधों क्या है वो मैं आपको इसमें बता रहा हूं। ठीक है, कारण क्या है, जो ये नीमूचना किसान हत्याकांड हुआ था, ठीक है, जो यह आंदोलन हुआ था, तो ये हुआ किस कारण से था? तो इसकी अगर मैं बात करूं तो इसके कारण की, तो कारण है रोधों की समस्या। अब देखो सुअर पालने वाले सुरक्षित स्थानों को रोधों के नाम से जानते थे। ठीक है, तो ये सबसे मेन समस्या इसमें रोधों की समस्या थी। ठीक है, अभी तक आपने देखो अगर ऑप्शन में आ जाए कि रोधों की समस्या भी आ जाए और सुअर की समस्या भी आ जाए, ठीक है, तो अब अगर आप अभी तक आपने मेरे को पता है कि आपने सुअर का ही पढ़ा है, ठीक है, तो दोस्तों अपन फर्स्ट ग्रेड पढ़ रहे हैं, नॉर्मल चीज़ नहीं पढ़ रहे, अपन फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, तो अपने को वास्तव में हकीकत चीज़ है वो पता होना चाहिए। तो देखो जो ये नीमूचना हत्याकांड है ये रोधों की समस्या के कारण हुआ था और सुअर पालने वाले सुरक्षित स्थानों को रोधों के नाम से जानते हैं। देखो 1925 की बात है, 24 मई 1925 को, या कई किताबों में दोस्तों आपको 14 मई भी मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों डेट आपको याद रखनी है, दोनों में से कोई एक आएगी। 24 मई 1925 को या 14 मई को नींबूचना गांव में किसानों की एक आम सभा आयोजित हो रही थी, ठीक है। एक आम सभा है वो आयोजित हो रही थी, जिस पर अलवर पुलिस के अधिकारी छाजू सिंह ने गोलियां चला दी, जिसमें सैकड़ों किसान है वो मारे गए थे, ठीक है। देखो एक पुलिस अधिकारी था अलवर का, जिसका नाम था छाजू सिंह। छाजू सिंह ने दोस्तों जो ये आ, किसान है इनकी दोस्तों एक सभा हो रही थी, ठीक है। उस सभा के ऊपर दोस्तों इस पुलिस अधिकारी ने यानी कि छाजू सिंह ने गोलियां चलवा दी थी और इसे ही नीमूचना हत्याकांड कहा जाता है, ठीक है। समझ में आ गया। अब देखो गांधी जी ने यानी कि महात्मा गांधी जी ने इस आंदोलन के बारे में कुछ कहा है। तो देखो महात्मा गांधी जी ने इसकी निंदा करते हुए कहा कि यह दूसरा जलियांवाला बाग हत्याकांड है जिसमें दोहरी डायर शाही दिखाई गई है, ठीक है। तो दोस्तों ये गांधी जी ने कहा था, ये वर्ड भी तो आपको समझ में आ गया होगा नीमूचना हत्याकांड के बारे में, ठीक है। अब देखो आगे चौथा नंबर का अपना इसमें आंदोलन आता है जिसका नाम है मेव मेवात या अलवर किसान आंदोलन, ठीक है। मेव मेवात या अलवर किसान आंदोलन कब हुआ था ये? तो ये हुआ था दोस्तों 1930 से 34 के मध्य यह आंदोलन हुआ था। कौन सी रियासत में हुआ था? तो अलवर रियासत में हुआ था। महाराजा कौन था? तो महाराजा जयसिंह था। नेता कौन था इस आंदोलन का? तो यासीन खान इस आंदोलन का नेता था। और ये संस्था है वो कौन सी थी? तो अंजुमन खादिम उल इस्लाम, ये एक संस्था थी, ठीक है, जिसके द्वारा ये किया गया था। देखो अब इसमें क्या है, तो देखो महाराजा जयसिंह ने लगान की दर बढ़ा दी थी, जिसके कारण यासीन खान के नेतृत्व में ये आंदोलन किया गया था। कौन सा आंदोलन? तो दोस्तों यहाँ जिसको अपन मेव मेवात किसान आंदोलन बोल रहे हैं, ठीक है, ये आंदोलन है ये यासीन खान के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि अलवर के महाराजा जयसिंह थे, उन्होंने क्या किया था कि लगान की दर है वो बढ़ा दी थी, उसकी वजह से दोस्तों ये आंदोलन हुआ था। अब देखो यह राजस्थान का एकमात्र आंदोलन था जो किसान समस्या से प्रारंभ होकर सांप्रदायिक दंगों में बदल गया था, ठीक है। यानी कि किसान समस्या से तो ये प्रारंभ हुआ था और सांप्रदायिक दंगों के दंगों के अंदर ये बदल गया था। देखो महाराजा जयसिंह ने किसानों का साथ दिया, जिसको कंपनी ने इंग्लैंड भेज दिया और पीछे से आंदोलन को दबा दिया। ठीक है, अब क्या हुआ कि आंदोलन बड़ा हो गया तो महाराजा जयसिंह ने किसानों का साथ दिया और उधर मुस्लिम हो गए, ठीक है, हिंदू मुस्लिम हो गए इसके अंदर। और फिर दोस्तों अंग्रेज़ों ने क्या किया, यानी कि कंपनी ने जो कंपनी शासन कर रही थी, कंपनी ने क्या किया कि महाराजा जयसिंह को तो इंग्लैंड भेज दिया और पीछे से इस आंदोलन को है वो दबा दिया गया था। ठीक है, समझ में आ गया दोस्तों। अगर आपने अभी तक नोट्स परचेज नहीं किए हैं तो दोस्तों नोट्स ज़रूर परचेज कर लें। ये मोबाइल नंबर है nine six six four one four zero four five eight. ठीक है, ये व्हाट्सएप नंबर भी है, पेटीएम नंबर भी है और फ़ोन पे नंबर भी है। ठीक है, ये सब कुछ है। तो दोस्तों अगर आप नोट्स खरीदना चाहते हैं, देखो ये एक सौ पचास रुपये की फ़ाइल है, परीक्षा तक आप आसानी से इसको पढ़ सकते हैं। इसमें दोस्तों टोटल 187 पेज हैं। अगर आप चाहो तो दोस्तों एक या दो दिन के अंदर इसको पूरा पढ़ सकते हो। ठीक है, अगर आपके पास टाइम कम है तो दोस्तों ये फाइल है, ये आप खरीद सकते हैं। वन फिफ्टी रुपीज़ इसकी प्राइस है। मोबाइल नंबर दोस्तों यहाँ पे लिखे हुए हैं nine six six four one four zero four five eight. ठीक है, देखो पांचवा नंबर का अपना इसमें किसान आंदोलन आता है, बूंदी किसान आंदोलन या बरड़ किसान आंदोलन या डाबी किसान आंदोलन। कब प्रारंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ तेईस के अंदर यह आंदोलन प्रारंभ हुआ था। ठीक है, समझ में आ गया। देखो बूंदी रियासत का वह भाग जो मेवाड़ से लगा हुआ है तथा पथरीला भूभाग है उसे बरड़ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, बूंदी रियासत का वह भाग जो मेवाड़ से लगा हुआ है और पथरीला भूभाग है उसको बरड़ के नाम से जानते हैं। ठीक है, देखो इस समय बूंदी के महाराजा बहादुर सिंह थे जिन्होंने लगान की दरें हैं वो बढ़ा दी थी। ठीक है, और इसी कारण पंडित नैनूराम शर्मा के नेतृत्व में यह आंदोलन है ये प्रारंभ किया गया। ठीक है, समझ में आ गया। बूंदी किसान आंदोलन का जो नेतृत्व है वो किसने किया था? तो दोस्तों पंडित नैनूराम शर्मा के द्वारा इस आंदोलन का नेतृत्व किया गया था और उन्हीं के द्वारा ये प्रारंभ किया गया था। अब देखो आगे, अप्रैल उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में बूंदी रियासत के डाबी गांव में किसानों की आम सभा का आयोजन हो रहा था। कब हो रहा था? अप्रैल उन्नीस सौ तेईस ईस्वी को बूंदी रियासत के एक डाबी गांव है, उस गांव में दोस्तों किसानों की एक आम सभा का आयोजन किया जा रहा था।
जिसमें दोस्तों एक लोक गायक नानक भील झंडा गीत गा रहा था, यानी कि वहाँ का जो प्रसिद्ध गायकार था नानक भील, वो दोस्तों झंडा गीत गा रहा था, ठीक है। और इस समय बूंदी पुलिस के अधिकारी इकराम हुसैन ने गोलियां चला दी थी। बूंदी पुलिस का अधिकारी कौन था? इकराम हुसैन। और उस वाले में उस अधिकारी का नाम क्या था जो नीमूचाणा हत्याकांड हुआ था? तो दोस्तों उसमें था छाजू सिंह, ठीक है। और इसमें कौन था? इसमें इकराम हुसैन था दोस्तों, ठीक है, जिसने गोलियां चलवा दी थी। देखो जिसमें नानक भील है वो शहीद हो गए थे, ठीक है, और इसे ही डाबी हत्याकांड कहा जाता है, ठीक है। देखो माणिक्यलाल वर्मा ने इस शीर्षक के आधार पर अर्जी लोकगीत लिखा था और इसका दूसरा लोकगीत पंछीड़ा था, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है, पंछीड़ा और अर्जी का। अब देखो छठा नंबर का अपना इसमें किसान आंदोलन आता है जिसका नाम है शेखावाटी का जाट किसान आंदोलन, ठीक है। सोलह इंटू दो बराबर आठ बराबर जाट, ठीक है। मेरे एक मित्र हैं, उन्होंने अपनी बाइक पे लिखा रखा है ये सोलह इंटू दो बराबर आठ बराबर जाट, ठीक है, ऐसे कुछ लिखा रखा है। देखो शेखावाटी का जाट किसान आंदोलन, देखो सीकर का जाट किसान आंदोलन या पंचताना किसान आंदोलन, ठीक है, ये तीनों आंदोलन है, यानी कि ये एक ही है, अगर अपन माने तो तीन है, ठीक है, लेकिन मैन देखा जाए तो तीन है, लेकिन ये तीनों के तीनों आंदोलन है, ये 1930 से 1934 के मध्य हुए थे, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। अब देखो इस समय रियासत कौन सी लगती थी शेखावाटी की, तो वो लगती थी दोस्तों जयपुर, ठीक है, ये जयपुर रियासत में आते थे पहले। यहाँ का महाराजा कौन था, तो महाराजा था दोस्तों मान सिंह सेकंड। कौन था महाराजा? मान सिंह सेकंड। और उप रियासत कौन सी थी, तो उप रियासत थी दोस्तों सीकर। मेन रियासत जयपुर, उप रियासत सीकर। और वहां का जो ठाकुर था वो कौन था, वो था दोस्तों कल्याण सिंह, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। अब देखो ये पंचताना है, आपने सुना होगा कि शेखावाटी के अंदर जो पांच ठिकाने थे उसको पंचताना के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो देखो पंचताना, पंचताना इसमें पांच ठिकाने आते हैं, कौन कौन से? बिसाऊ, डूंडलोद, मंडावा, नवलगढ़ और मलसीसर, ठीक है। ये पांच ठिकाने आते हैं दोस्तों पंचताना में। ये पांचों के पांचों आपको याद रखने हैं। परीक्षा के अंदर अगर प्रश्न पूछा जाए कि निम्न में से पंचताना में कौन सा ठिकाना नहीं है, तो दोस्तों इनमें से तीन दे देगा और एक नवलगढ़ डाल, सॉरी और कोई दूसरा भी डाल देगा, ठीक है।
तो आपको याद रखना है ये, ठीक है, ये पांचों के बाद बिसाऊ, डूंडलोद, मंडावा, नवलगढ़ और मलसीसर, ये पंचपाने हैं, पंचताना, ठीक है। देखो इनके अन्य केंद्र कौन कौन थे, तो इनके अन्य केंद्र थे खंडेला, पलसाना, जखेरा और इस्माइलपुर, ठीक है, ये दोस्तों अन्य केंद्र थे। और नेतृत्वकर्ता की अगर मैं बात करूं तो नेतृत्वकर्ता कौन थे, तो सरदार हरलाल सिंह, पंडित ताड़केश्वर शर्मा, घासीराम चौधरी, किशोरी देवी और दुर्गावती शर्मा। अगर आ, आपने दोस्तों अभी तक सिर्फ और सिर्फ मेरे को पता है कि किशोरी देवी का ही नाम सुना है इस जाट किसान आंदोलन में, ठीक है, लेकिन दोस्तों पांच व्यक्ति हैं यहाँ पे, ठीक है, सरदार हरलाल सिंह, पंडित ताड़केश्वर शर्मा, घासीराम चौधरी, किशोरीलाल देवी और दुर्गावती शर्मा, ठीक है। अब देखो आगे, देखो इस आंदोलन में राजपूत सामंतों के द्वारा जाट किसानों का बड़ी बेरहमी से दमन किया गया। इस आंदोलन की आवाज़ इंग्लैंड की संसद हाउस ऑफ कॉमन में उठाई गई थी, ठीक है। इस आंदोलन की जो आवाज़ है वो इंग्लैंड की संसद हाउस ऑफ कॉमन में उठाई गई थी, क्योंकि ये आंदोलन इतना भयंकर था, ठीक है। अब देखो वहां से दबाव आने पर जयपुर के महाराजा मानसिंह सेकंड ने, मानसिंह सेकंड तथा यहाँ के पोर्टिकल एजेंट कैप्टन वेब, याद रखना आपको कैप्टन वेब, ठीक है, के सहयोग से इस आंदोलन को समाप्त करवाया गया था, ठीक है। ये आपको याद रखना है, कैप्टन वेब और मानसिंह सेकंड के सहयोग से इस आंदोलन को समाप्त करवाया गया था। देखो 1934 ईस्वी में सीकर के कटराथल नामक स्थान पर हरविलास सॉरी हरलाल सिंह की पत्नी किशोरी देवी तथा ताड़केश्वर शर्मा की पत्नी दुर्गावती के नेतृत्व में दस हजार जाट महिलाओं ने धरना दिया था, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है उन्नीस सौ चौंतीस में। अब देखो इसके बाद में दोस्तों अपना सातवां नंबर का किसान आंदोलन है जिसका नाम है दूधवा खारा किसान आंदोलन। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था। कौन सी रियासत में आता था? तो ये दोस्तों बीकानेर रियासत में आता था दूधवा खारा किसान आंदोलन, और सॉरी दूधवा खारा, ठीक है, बीकानेर रियासत में। और महाराजा कौन था? तो दोस्तों महाराजा था सूरजमल। कौन था? सूरजमल। दूधवा खारा वर्तमान में दोस्तों चूरू जिले के अंदर पड़ता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और इसका जो नेतृत्व करता है वो कौन है? तो मग्गाराम वैद्य और बहन सेतुबाई, ठीक है, मग्गाराम वैद्य और बहन सेतुबाई, ठीक है। ये दोस्तों दूधवा खारा आंदोलन का इन्होंने नेतृत्व किया था। देखो आपने सिर्फ अभी तक मेघाराम वैद्य ही पढ़ा होगा, लेकिन इसमें बहन सेतुबाई भी था, सेतुबाई भी थी, ठीक है, आपको इसमें याद रखना है। देखो यह आंदोलन बढ़ी हुई लगान की दर के विरुद्ध प्रारंभ किया गया था, जिसमें किसानों के, किसानों का साथ मग्गाराम वैद्य ने दिया था, ठीक है। इस किसान आंदोलन का जो नेतृत्व है वो मग्गाराम वैद्य और बहन सेतुबाई के द्वारा किया गया था। इन्होंने किसानों का साथ दिया था। तो दोस्तों आज अपने जो टॉपिक है वो यही समाप्त होता है, ठीक है। कल अपन दोस्तों आगे और पढ़ेंगे। और दोस्तों अगर आपने नोट्स हैं वो परचेज नहीं करे हैं तो दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर दे रखे हैं nine six six four one four zero four five eight, ठीक है। हिस्ट्री की फर्स्ट पेपर के सिलेबस के अकॉर्डिंग की बात कर रहा हूँ दोस्तों, ओनली फर्स्ट पेपर, क्योंकि सेकंड तो सभी का आ, होता है, ठीक है, अब सभी का अलग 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 होता है। फर्स्ट पेपर की मैं बात कर रहा हूँ तो फर्स्ट पेपर में सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको हिस्ट्री की मिलेगी सेम टू सेम ऐसी ही जैसी अपनी क्लास चल रही है। तो रिविजन करने के लिए या आपको पढ़ने के लिए तो दोस्तों जो लोग हैं वो नए जुड़ रहे हैं, ठीक है, वो आज पहली बार क्लास ले रहे हैं, तो वो दोस्तों नोट्स से परचेज करके हमारे साथ में आ सकते हैं, ठीक है। हिस्ट्री की प्राइस रखी गई है दोस्तों वन फिफ्टी रुपीज़, ज्योग्राफी की रखी गई है वन ट्वेंटी और पॉलिटिकल की रखी गई है वन ट्वेंटी। और इन तीनों को एक साथ परचेज करने पर दोस्तों आपको स्कूल मैनेजमेंट है वो फ्री मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये नोट्स है अगर आपने परचेज नहीं किए हैं तो परचेज कर सकते हैं, क्योंकि पाँच हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने इसको परचेज अभी तक कर चुके हैं, ठीक है। तो आप पीछे मत रहिए, क्योंकि इसमें ऐसी चीज़ है, लैंग्वेज देखो आप, लैंग्वेज ऐसी है इसमें कि आप आसानी से इसको पढ़ सकते हैं। किताब की लैंग्वेज है वो हार्ड आती है, ठीक है, तो वो जल्दी से अपने से पढ़ी नहीं जाती। ये दोस्तों लैंग्वेज है, ये बिल्कुल ईजी लैंग्वेज है और इसमें एक भी चीज़ है वो छूटी हुई नहीं है, ओनली सिलेबस के अकॉर्डिंग ही ये इसको तैयार किया गया है। तो दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।